मैं वही डरा हुआ stock market के नाम से बहुत सहमा हुआ वही था कि हाँ वो चीज़ें एक बार मैं फेस कर चुका हूँ। तो उन सब चीज़ों से stock market से मुझे बहुत डर लग रहा था। कभी दोस्त से ले लिए, कभी कहीं से उधार ले लिए, कभी बैंक से ले लिए, कभी यहाँ से ले लिए, कभी लोन ले लिया, कभी क्रेडिट कार्ड यूज़ कर लिया। वो सारी कहानी जो एक मिडिल क्लास फैमिली में इंसान की चलती है, वही कहानी मेरी भी चल रही थी। 2019 में मैंने अपने बॉस के कोरोना से पहले 15 लाख रुपए डुबो दिए थे। उसके बाद मेरे भी खुद के जब तक 30 लाख रुपए डुबो चुका था मैं, कि मैंने अपनी दोनों सिस्टरों की शादी करी, दोनों भाइयों की शादी होगी, मैंने अपनी दिल्ली में घर बनाया, दिल्ली में गाड़ी ली, गांव में मेरा घर बना, दिल्ली में भी ऑलमोस्ट मैंने वन सी आर की प्रॉपर्टी बनाई है।
This video is made for educational purposes only and are not meant for financial advice. Viewers are recommended to consult registered financial and investment advisors before making any investment. We disclaim all liability for any loss or damage as a result of any investment that you may consider. We do not promote any finance or investment related courses or products through this channel.
Hello दोस्तों, मेरा नाम Suheab Alam है। Stock market की मेरी जो जर्नी है एटलीस्ट लास्ट टेन ईयर से ट्वेल्व ईयर की मेरी कंटिन्यूसली जर्नी है और जो stock market की मेरी जर्नी रही है, मैं आप लोगों के साथ में अभी काफ़ी मेरे एक्सपीरियंस जो रहा है मार्केट का वो शेयर करने वाला हूँ। और जितने भी अप एंड डाउन्स मैंने इस मार्केट में देखे हैं या जो मैंने पर्सनली मार्केट में फील किया है, वो सारी चीज़ें आप लोगों के साथ में शेयर करना आया हूँ। तो सबसे फर्स्ट ऑफ ऑल मैं स्टार्ट करूँगा, मेरी स्कूलिंग एटलीस्ट मेरठ के मेरे होम टाउन गाँव रासना में एक स्कूल है, सरकारी स्कूल से ही हुई है। कोई मैं बहुत बड़े स्कूल से नहीं पढ़ा, सरकारी स्कूल था नॉर्मली, मैं वहीं से पढ़ा हुआ हूँ। तो वहाँ तक मेरी ट्वेल्थ की जर्नी रही। 2005 में मैं दिल्ली आया, मेरी ग्रेजुएशन क्वालिफिकेशन जो हुई वो सब जामिया से हुई। जामिया से मेरी क्वालिफिकेशन होने के बाद एक मिस हैपनिंग लाइफ में ऐसी हुई कि ज़िंदगी ने ऐसे एक मोड़ लिया। ट्वेल्थ तक की जो जर्नी थी, मेरे फादर का मैं सबसे ज़्यादा लाडला, सबसे ज़्यादा चहेता था। बट रिसेंटली क्या हुआ, एक ऑन द स्पॉट डैडी का मेरे एक्सीडेंट हुआ। एक्सीडेंट होने के बाद में वो सारी चीज़ें जो मेरी थी वो वहाँ पर ज़िंदगी पूरी बिखर गई। घर का बड़ा होने के कारण सारे घर की रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरे कंधों पे आ गई, सारी चीज़ों को मुझे रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी पड़ी। उस टाइम पे सिर्फ मेरी शादी हो रखी थी और मेरी एक छोटी सिस्टर थी, उसकी शादी हो रखी थी। तीन भाई, मतलब दो भाई और एक बहन ऐसी थी जिनकी शादी नहीं हुई थी। तो उन सब की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी मेरे कंधों पे थी। Stock market का जो मेरी जर्नी थी वो गांव से ही थी पहले से। एक्चुअली मेरे स्कूलिंग में मेरा एक दोस्त था, हम लोगों ने उस टाइम पे कहीं क्रिप्टो में पैसा लगाया था, ऑलमोस्ट कुछ नहीं बीस हज़ार रुपये। बीस हज़ार रुपये लगाने के बाद वो बीस हज़ार रुपये वो लूज़ कर गया, जो कि मुझे पता था और उसको पता था। और उस टाइम में फैमिली में क्या हुआ कि रिसेंटली में ही <clears throat> उस दोस्त का लॉस हुआ। दोस्त का लॉस होने के बाद में उसके डैडी ने उसको थोड़ा सा डांट दिया, उस बंदे ने वहाँ कहीं जाके सुसाइड कर लिया। मतलब वो फैन पे हैंगिंग हो गया और रात को ही उसने सुसाइड कर लिया, सिर्फ एक बीस हज़ार रुपये के लॉस के चक्कर में। तो एक चीज़ हमेशा माइंड में रहती थी कि कम से कम कुछ ऐसा तो करना है कि इस पूरी फैमिली की जिम्मेदारी या पूरे घर की जिम्मेदारी मैं जो ना अपने कंधों पर अगर उठाऊं, ऊपर वाले ने कुछ ऐसा तो बनाया है कि मुझे अगर इस लायक बनाया तो कोई रास्ते भी ज़रूर बनाए होंगे। वो रास्ते जो बनाए हैं ऊपर वाले ने, वो शायद ये stock market में ही था। आज मैंने आप लोगों के साथ में अपना पी एन एल भी रिसेंटली शेयर किया था, जो मैं आप लोगों को शेयर कर दूं कि रिसेंटली में जो मैंने अपना पी एन एल शेयर किया वो एक मंथ, एक लास्ट मंथ में मैंने ट्वेंटी एट लाख रुपीज़ का प्रॉफिट बनाया।
बशर्ते मैं अभी वहीं चलता हूँ अपनी जर्नी पे ही जहाँ से हम लोग थे। अभी ट्वेल्थ में मैं आया, ट्वेल्थ के करने के बाद मैं जब ग्रेजुएशन में आया तो मेरे कुछ दोस्त बने, वो ऑलरेडी उस टाइम पे टेक्निक इतनी हाई हो चुकी थी कि हम एक ऐप पे ना ट्रेडिंग करना स्टार्ट कर चुके थे दो हज़ार पंद्रह, दो हज़ार चौदह और पंद्रह की जर्नी में। वहाँ से हम लोगों ने स्टार्ट किया। जो दोस्त थे, मुझे फिर भी वही डर था, चलिए वो पता किसी को नहीं था कि हुआ क्या है मेरी ज़िंदगी में। मैं वही डरा हुआ stock market के नाम से बहुत सहमा हुआ वही था कि हाँ वो चीज़ें एक बार मैं फेस कर चुका हूँ, तो उन सब चीज़ों से stock market से मुझे बहुत डर लग रहा था, बहुत ज़्यादा ही डरा रहता था stock market से। बट चीज़ें कहीं ना कहीं बचपन में कहते हैं ना, जो चीज़ अंदर छूट गई, या अच्छा प्लेयर होता है क्रिकेटर, वो बचपन में अगर छूट जाए पर उसका क्रिकेट कभी ख़त्म नहीं होता। एक अच्छा प्लेयर किसी भी चीज़ का हो, या अच्छे डॉक्टर बनने की किसी की ख्वाहिश हो, या डॉक्टर वकील बनने की किसी की ख्वाहिश हो, तो वो कभी छूटती नहीं है। शायद वो बचपन में जो मेरे अंदर दबी चीज़ें थी वो कहीं ना कहीं आगे निकल के आने वाली थी। निकल के आने वाली इसलिए थी कि वो चीज़ें कहीं मर गई थी उस टाइम में। जब दोस्त बने, उन सब लोगों को मैंने देखा कि यार ये लोग तो कुछ अच्छा कर रहे हैं, तो मेरा भी इंटरेस्ट जागा, मेरा इंटरेस्ट जागा। बट एक चीज़ थी जो घर की फैमिली की रिस्पॉन्सिबिलिटी थी वो मेरे कंधों पे थी, तो मेरे पास एक ही चीज़ का ऑप्शन था कि खोने के लिए कुछ नहीं था। जो सैलरी थी मेरी दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार, तीस हज़ार सैलरी में आप दिल्ली में खुद को भी सर्वाइव करना, इतनी बड़ी सिटी में, कैपिटल सिटी में, और एक गांव में जो फैमिली रह रही है उसको भी पर्टिकुलर सब चीज़ों में सपोर्ट करना, तो वो मेरे हिसाब से लगता है कि इम्पॉसिबल सही है आज के टाइम में। अगर किसी बंदे की 2014 में मेरी सैलरी बीस से तीस हज़ार रुपये होगी, उसमें मुझे मेरी फैमिली भी देखनी थी, मेरी वाइफ भी थी, मेरे बच्चे भी थे, मेरे सिस्टर भी थी, मेरी बहनें भी थी, मेरी मदर्स भी थी, तो सारी चीज़ों में वो सर्वाइव करना एक बहुत बड़ा मुश्किल हो गया था। तो एक चीज़ मेरे को आज भी क्लिक करती है, दो चीज़ें मैंने मुझे बड़ा इंस्पायर किया। एक मेरे सर थे, मैंने उनसे सर से डिस्कस किया, सर मेरे साथ इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम है ना मैं स्टडी में दिमाग लगा पा रहा हूँ ना मैं कुछ कर पा रहा हूँ, तो मैं क्या करूँ। उन्होंने मुझे बोला, मेरे पास इतनी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है और सैलरी मेरी इतनी ज़्यादा कुछ है नहीं। तो उन्होंने मुझे एक ही बात बोली थी कि यार तेरे पास बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है खेलने का, तू जितना खेल सकता है खेल, ये तेरे लिए गुड लक है, क्योंकि तू जो अगर यहाँ से चमका है ना तो तू स्टार होगा अपनी फैमिली का। मतलब मैं आप सब लोगों को बोलना चाह रहा हूँ इस बात को कि अगर सीरियसली आप लोग अपनी फैमिली के लिए कुछ करते हो ना और आप उस जिम्मेदारी को निभाते हो, तो कहीं ना कहीं आपकी फैमिली ना दिल से रिस्पेक्ट जरूर करती है, क्योंकि फैमिली में सब चीज़ें होती है, कभी भाई सिस्टर, पर वो जो अंदर से चीज़ें होती है ना वो आपको कहीं ना कहीं आपको रिस्पेक्ट जरूर दिलाती है। कुछ भी नहीं होगा आपके रिलेटिव्स ना, यार लड़के ने करके तो दिखा दिया। अब Trading Journey कहाँ से आई? जहाँ मैं यूनिवर्सिटी में था, मेरे दोस्त जो ट्रेडिंग कर रहे थे, जहाँ से मुझे डर लगता था बहुत ज़्यादा, और एक कंपनी थी जिसमें मैंने जो पंद्रह हज़ार की मैं जॉब कर रहा था, जहाँ पर investing वो यूनिफाइड विजन कैपिटल एक कंपनी है। बशर्ते मैं ऑफिस जाता था तो वहाँ भी कैपिटल की बात होती थी, मैं दोस्तों में आ रहा हूँ तो वहाँ भी कहीं ना कहीं stock market की बात हो रही है।
वहाँ पर आप जब अच्छा करते हो ना, एक ज़िंदगी में एक चीज़ हमेशा आप लोग याद रखना, जो मेरा खुद का एक्सपीरियंस रहा है कि अगर आपका नेचर अच्छा करने का हेल्पिंग नेचर है ना, तो ये गॉड ना आपको ऐसे इंसानों से मिलाता भी है जो आपको सपोर्ट करते हैं। वहाँ पर एक इंसान है जो मेरी लाइफ में मेरे लिए बहुत इंस्पायर है, जिनको मैं हमेशा अपना मेंटर मानता हूँ, जो मेरी कंपनी के सीईओ है मिस्टर अजय कुमार, वो मेरे सीईओ है। उनसे मतलब मैंने ज़िंदगी में इतना सीखा है, ज़िंदगी में लड़ना, फाइट करना, चीज़ों को कंटिन्यू अचीवमेंट करना, उनसे मैं इतना इंस्पायर हूँ आज भी। मैं मेरी ज़िंदगी में वो बहुत इंपॉर्टेंट पर्सन है। वो Trading करते थे एक्चुअली उस टाइम पे। Trading में मुझे डर वही था कि हाँ कहीं ना कहीं मैं भाई मैंने एक चीज़ खोई है बहुत बड़ी Trading में, बशर्ते मैं भी थोड़ा सा स्टार्ट करना उनके साथ में। या तो आप कहीं से इंस्पायर होते हो किसी इन्फ्लुएंसर को देख के, आजकल लोग बड़े-बड़े पी एन एल्स देख के बहुत इंस्पायर हो रहे हैं, बहुत सारी लाइव Trading में भी लोग देख देख के इंस्पायर हो रहे हैं कि पैसा बनाना इतना आसान है stock market में, तो मैं भी वहीं से इंस्पायर हुआ। हम लोगों ने पेड ग्रुप ज्वाइन किए, क्लासेस बहुत जगह ली सीखने के लिए stock market में, तो बहुत सारी चीज़ों में एटलीस्ट रिजल्ट क्या रहा, वहाँ पर रिजल्ट जीरो ही था। फाइनली मैं मेरी जर्नी स्टार्टिंग क्या हुई, इन्वेस्टमेंट का मुझे पता ही नहीं था। जहाँ से लोग स्टार्ट करते हैं इन्वेस्टमेंट में, उसका मुझे पता ही नहीं था कि होता क्या है। मुझे सिर्फ पता था option trading होती है कि जहाँ आप दस रुपये लगाओ सौ रुपये में बेच दो। प्रीमियम डीके क्या होता है I don't know, मुझे पता ही नहीं था। विक्स कैसे काम करते हैं मुझे कोई आइडिया ही नहीं था stock market का। बस जिसने जो टिप्स दे दी, बहुत सारे टेलीग्राम चैनल्स को ज्वाइन किया। बट उस टाइम में कैपिटल कम होने की वजह से एक चीज़ अच्छी रही कि मेरे लॉसेस भी कम हुए। मतलब कैपिटल कम था तो लॉसेस बहुत ज़्यादा कम हुए, लॉसेस कम हुए तो मेरे पर वो पर डिस्टर्ब तो हो गया ना, कहीं लाइफ ना पूरी डिसबैलेंस हो गई। उधर से फैमिली का प्रेशर, इधर मैं अपना पैसा लूज कर रहा हूँ, तो कहीं ना कहीं आपकी लाइफ ना कहीं ना कहीं आप डिस्टर्ब हो रहे थे उस चीज़ों में कि यार मैं लूज भी कर, तो कहीं अंदर से ना हेल्थ इश्यूज आने लगे, मैं बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन में रहने लगा। ऑलमोस्ट एक जर्नी ऐसी भी रही जहाँ तीन से चार महीने छः महीने में पूरे एक रूम बंद में रहा विदाउट फ़ोन के, सिर्फ एक मेरा लैपटॉप और मेरी Trading. मैं इतना डिप्रेशन में चला गया था, किसी दोस्तों से नहीं मिला पूरे एक साल तक, दोस्त से नहीं मिला, किसी फैमिली के साथ कांटेक्ट भी उतना ही था कि हाँ बात कर ली सब ठीक है और ओके वाला। तो मैं जाके भी सबसे दूर रहने लगा। तो वो डिप्रेशन था इतना कि मैं चाह रहा था चीज़ों से निकलूँ कैसे भी, बट एक वो लाइफ जो मेरी ऑफिसेज वाली चल रही थी वो सारा डिस्कस मैंने अपने बॉस के साथ किया कि मेरे साथ ये चीज़ें चल रही है। उसने कहा तू टेंशन क्यों ले रहा, मैं हूं ना तेरे साथ, तू कर जो तुझे करना है। उनकी ये बात ने मुझे इतना मोटिवेट करके मैं तेरे साथ हमेशा हूँ। ऑलमोस्ट उन्होंने मुझे उस टाइम पे पंद्रह लाख रुपए डीमेट अकाउंट में अपने डाल के दिए। मैंने बोला सर मेरे को इंटरेस्ट है Trading करना है। Trading के बारे में मेरे से ज़्यादा उनको ज्ञान था, because ऑलरेडी वो ट्वेंटी ईयर से मार्केट को देख रहे थे और ट्वेंटी ईयर से मार्केट क्या देखना, वो बहुत बड़े इन्वेस्टर है, तो ऑलरेडी मार्केट में मेरे से ज़्यादा ज्ञान था। सिर्फ मैं एक चार्ट देख के टेक वो स्कैल्पिंग करने के लिए आया, मतलब स्कैल्पिंग क्या बोलूँ, मेरे हिसाब से तो स्कैल्पिंग करने के लिए उसको बोलते हैं कि ये पूरी की पूरी गैम्बलिंग है। तो मैं वही कर रहा था आज भी। उनके पंद्रह लाख रुपए मैंने लिए और वो पंद्रह लाख रुपए रिसेंटली मैं आप लोगों को बता दूँ ट्वेंटी या फिफ्टीन ट्वेंटी और एक महीने में मैंने जीरो कर दिए। वो पंद्रह लाख रुपए उन्होंने मेरे भी आप पे लगाए कि सर मैं यहाँ से पैसा बना लूँगा, मेरी चीज़ें हो जाएंगी। उन्होंने पैसे मैंने जीरो कर दिए।
मेरे को फिर और डिप्रेशन आ गया कि बॉस के सामने भी नजर ही नहीं मिला पा रहा था और कहीं ना कहीं मेरी चीज़ें खुद की भी खराब हो रही थी। पर एक चीज़ थी कि कुछ तो मेरे लिए बना है, अगर मेरे पे इतनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है फैमिलीज की, इतने लोगों की जिम्मेदारी है, तो ऊपर वाले ने कुछ तो मेरी किस्मत में लिखा है अच्छा करने वाला। ये चीज़ मुझे हमेशा इतना मोटिवेट करती थी कि आप जो है ना कि कुछ तो होगा, इन लोगों की अगर दस पाँच लोग छह लोग मेरे साथ जुड़े हैं, उनकी जिम्मेदारी मेरे ऊपर में है, तो ऊपर वाले ने कुछ लिखा होगा। 2019 में मैंने अपने बॉस के कोरोना से पहले 15 लाख रुपए डुबो दिए थे। उसके बाद मेरे भी खुद के जब तक 30 लाख रुपए डुबो चुका था मैं। अब फिर वहां से सडनली चीज लाइफ चली, 2020, ट्वेंटी ट्वेंटीज में ना कोरोना आ गया। अब मेरे पास क्या था, जॉब सेट डाउन हो गया, मतलब ऑफिस सब सेट डाउन हुए, कुछ बचा नहीं। उसके बाद में मार्केट का एक्सपीरियंस ऑलरेडी छः से सात साल, पाँच से छः साल हो चुका था। मार्केट के बिहेवियर को छः साल मैंने 50 लाख रुपए डुबोने के बाद भी मार्केट नहीं छोड़ा कभी, लॉस करता रहा पर सीखता रहा। इस इंडिया में जितने भी चीजें मुझे जिसने जो जहां बताया, पूरब से पश्चिम, जिसने जहां सीखने के लिए बताया, ऑलमोस्ट मैंने कम से कम भी 50 लोगों से, इन्फ्लुएंसर से क्लासेस वगैरह ली होंगी सीखने के लिए। ये मैं आप लोगों को सबको बता दूं कि मैंने कम से कम 50 लोगों से सीखा होगा। ऑनलाइन क्लासेस कितनी ली, अगर मेरे को किसी ने बता देना एक अच्छा ट्रेडर है 500 किलोमीटर दूर है आपसे, मैं वहां पहुंच गया उसके पास, क्योंकि बस फिर ये था कि अब पैसा यहाँ डुबोया है ना, वो करना ही है। ये कहानी सिर्फ वो 2018-19 के बीच की कि मुझे सीखना था। 2015 से लेकर 19 तक सब जर्नी यही रही, लॉसेस किया पर सीखना था। फिर मैं फुल फ्लेस में Trading में ही था, मतलब लो-, दोस्त थे वो लोग मेरे साथ हमेशा रहे, सपोर्टिंग हमेशा रहे, पर मुझे अब ये था कि मुझे फुल ना करना इसी में, क्योंकि उन सबसे ज़्यादा लॉस मैंने कर चुका था। उन जितना उन लोगों का लॉसेस था उनसे ज़्यादा लॉसेस मैं कर चुका था अपनी जर्नी में। जितनी दुनिया से सीखा था ज्ञान, पूरा यूट्यूब पे जितना ज्ञान सीखा था या गूगल पे जितना ज्ञान सीखा था, वो मुझे अब ना उन 3 से 4 महीने 6 महीने में अपने प्लेटफॉर्म पे उतारना कि यहाँ से क्या मैं गलती कर रहा हूँ, कहाँ मैं गलती कर रहा हूँ। मैं अब Trading में आप लोगों को लेके चलूँ, वहाँ से कैसे मेरा टर्नओवर हुआ। बहुत सारे लोगों को मैंने एक ही चीज़ देखी, से भी हम लोगों को बोलता है 95% आज भी लोग option trading में लॉसेज में है। तो मैंने सबसे पहले एक ही चीज़ माइंड में की कि 95% लोग अगर लॉसेज में है तो वो कौन लोग हैं, सबसे ज़्यादा लोग क्या चीज़ देख रहे हैं जो लॉसेस में है। जो अकॉर्डिंग टू मी, मैं आप कोई सी चीज़ को गलत नहीं बता रहा हूँ मार्केट में, तो जो मैंने ऑब्जर्व किया, मैंने कहा यार एक तो लोग ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो ऑप्शन चैन देख के ना Trading कर रहे हैं, ऑप्शन चैन देखते हैं, डेटा देखते हैं और वहाँ Trading करते हैं। अब उनका कन्विक्शन Trading में वहां पर था, बट कैटेगरी उन लोगों की बहुत ज़्यादा थी। एक वो है जो स्कैल्पिंग करना आ रहे हैं, स्कैल्पिंग मतलब 5 मिनट में बेचा, 5 मिनट में खरीदा। तो मैं कहा यार ये भी कैटेगरी बहुत ज़्यादा है लोगों की, एक स्कैल्पर की कैटेगरी ज़्यादा है, एक उनकी कैटेगरी बहुत ज़्यादा है जो स्कैल्पिंग कर रहे हैं, और एक ऑप्शन चैन वालों की कैटेगरी बहुत ज़्यादा है। तो ये दो चीज़ें मैंने फिल्टर करी कि इन दोनों चीज़ों को मैंने साइड किया, इनको मुझे देखना नहीं है, क्योंकि वो दो छः चार साल जो लगाए थे ना, वो इन्हीं चीज़ पे लगाए थे। यहाँ हैमर बना है या डोजी बनी है, मॉर्निंग स्टार बनी है, एज ए टेक्निकली ये मूविंग एवरेज, वो मूविंग एवरेज, ऑप्शन चैन का डेटा, जितना ज्ञान था लोगों से खूब सीखा था, बट फिर भी लॉसेस थे।
से भी बोलता ही है 95% लोग लॉसेस में। और मेरे हिसाब से आज उन इन दोनों चीज़ों को ऑलमोस्ट option trading में 80% लोग यूज़ करते ही हैं। तो मैंने वहां पर फिल्टर किया। फिर एक चीज़ और समझ में आई Trading में कि यार एक्चुअली कुछ ऐसा भी होना चाहिए, अगर मैं अगर इन्वेस्ट Trading में अगर मैं किसी स्टॉक में पैसा लगाता हूं तो स्टॉक में पैसा लगाने के बाद अगर स्टॉक में पैसा टाइमली बढ़ता है तो क्यों ना मैं ऐसा ऑप्शन बाय करूं जिस ऑप्शन बाय करने में पैसा बढ़े, जहां मेरा रिस्क कम हो और मेरी विनिंग कैपेसिटी ज़्यादा हो। तो मैंने फिर क्या किया, मंथली ऑप्शंस बाय करने स्टार्ट किए। मंथली ऑप्शन एक होता है लोग स्कैल्पिंग करना आते हैं, मेरी नज़रों में मेरे अकॉर्डिंग तो रिजल्ट 90% 95% लोगों का स्कैल्पिंग करना आते हैं, वीकली बाइंग करना आते हैं या ऑप्शन चैन देखते हैं। इन लोगों की कैटेगरी stock market में ऑलमोस्ट 95% ही है। तो वहां से वो कैटेगरी पहले फिल्टर करी, मैंने वीकली बाइंग छोड़ी, ऑप्शन चैन देखना छोड़ा, प्राइस एक्शन देखना छोड़ा। कुछ लोगों की कन्वर्शन उन पर होती है बट मुझे शूट नहीं कर रहा था। सबसे मेन चीज मार्केट में क्या है कि आपको अपना कंफर्ट जोन देखना बहुत जरूरी है। Comfort zone in the means कि आप कहाँ कंफर्ट हो। बहुत सारे लोग कैश के साथ कंफर्ट है, इक्विटी के साथ कंफर्ट है, बहुत सारे स्विंग ट्रेड के साथ कंफर्ट है, बहुत सारे लोग ऑप्शन में Trading कर रहे हैं उनके साथ कंफर्ट है। तो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि आपको अपना कंफर्ट जोन देखना है। अगर आप अपने कंफर्ट जोन में फिट नहीं हो ना तो option trading में पैसा जिंदगी में आप बना ही नहीं सकते। सब अगर कंफर्ट हो, मतलब जहां मुझे फील आ रहा है, मेरे दोस्त ऐसे भी इक्विटी के साथ कंफर्ट है, बास्केट के साथ कंफर्ट, एक बास्केट ट्रेड मैं करता हूं, जो बास्केट ट्रेड के वीकली के वीकली बाय किया, तो मैंने सोचा यार अगर मैं बास्केट ट्रेड आईपीओस के कुछ मेरे सेटअप ऐसे जो मैं आईपीओस में यूज करता हूं, लोग मैं कभी आज तक एक आईपीओ अप्लाई नहीं किया because मुझे मजा आता है आईपीओ लॉन्च होता है उसको मैं बाद में ट्रेड करता हूं। तो चीज़ें वो सीखी, मतलब वही जो कोरोना वाला वो टाइम था, एग्जैक्टली कोरोना टाइम में मैंने 4 महीने 6 महीने 1 साल पूरा इतना दिया ना मार्केट को, एक रूम में बंद करके, मेरी वाइफ, मेरे बच्चे, मेरी फैमिली भी, मेरे दोस्त भी सब मेरे से ना परेशान हो गए। ये बोलते कि यार ये तो पागल हो गया है। और मैं सीरियसली बताऊं कि अगर किसी चीज़ के लिए आप पागल नहीं हो ना तो उसमें आप लोगों को सक्सेस मिल भी नहीं सकती। अच्छा डॉक्टर बनने के लिए आपको पागल होना पड़ेगा, आईपीएस के लिए आपको पागल होना पड़ेगा, आपको आईएएस बनने के लिए पागल होना पड़ेगा। तो जब लोग आपको पागल बोलने लगे, आप समझ लो सक्सेस हो रहे हो। पागल इन द मीन्स वो वाले पागल नहीं जो रोड पे घूम रहे हैं। किसी चीज को पाने के लिए जब आपको पागलपन जग जाए ना, जब लोग आपको बोलने लगे, अब समझ लो अब सक्सेस की तरफ जा रहा हूं, बस मेरी मंजिल थोड़ी सी दूर है। तो वो जो जर्नी थी मेरी 6 महीने 8 महीने वाली, मैंने एक रूम बंद किया। प्रॉब्लम क्या थी, मैं सुबह घुसा रूम में तो अगले दिन 9 बजे निकला हूं। मार्केट 9 बजे स्टार्ट हुई है, पूरी दिन मार्केट किया 3:30 बजे तक, उसी रूम में खाया, उसी रूम में सो गया, और वाइफ आई खाना देगी दूसरे रूम में चली। मैंने कहा मेरे को डिस्टर्ब नहीं चाहिए अभी उस टाइम में, कोरोना टाइम में। कुछ दोस्त भी ऐसे आए मेरी ज़िंदगी में जिन्होंने मार्केट में मुझे सपोर्ट किया, पैसे भी दिए लर्निंग करने के लिए, सिखाया भी, Trading करने के लिए भी उन्होंने एटलीस्ट मुझे पैसे दिए कि आप पैसे लो और Trading करो। बट उस टाइम मेरा खुद का फेस ऐसा था, लूजिंग फेस था मेरा, तो उसमें मैंने उनके पैसे भी डुबो दिए। पर एक चीज़ बहुत अच्छी रही, उन दोस्तों ने मुझे लर्निंग में जो सपोर्ट करी है, आज भी मैं उनका बहुत एहसानमंद हूँ कि उन्होंने मुझे उस लर्निंग टाइम में अगर मुझे कभी कैपिटल की ज़रूरत पड़ी तो मुझे मेरे से कभी उन्होंने मुँह नहीं मोड़ा, ना कभी हाथ खींचा, पैसे दिए कि नहीं आप करो, कर लोगे आप, हमें पता है यार इतने दिन हो गए, अब तो कोई अच्छा लिखा होगा। तो दोस्तों की कम्युनिटी, कुछ लोग ऐसे थे मेरे साथ में जो सपोर्टिंग थे, वो वाली जो बनी हुई थी ना, वो मुझे कभी हारने नहीं दे रही थी, जबकि मैं रोज़ हारता था। मैं मार्केट को, मार्केट क्लोज होने के बाद भी साढ़े तीन बजे के बाद भी यूएस यूएस मार्केट उस टाइम साढ़े छः बजे खुलता था, उसको देखना स्टार्ट कर देता रात के दो दो बजे तक। फिर सुबह साढ़े नौ बजे, सवा नौ बजे मार्केट खुला, फिर स्टार्ट हो गया, जबकि मुझे पता है कल भी मुझे लूज ही करना है, बट कहीं ना कहीं वो फाइट चल रही थी। एक क्या चीज़ थी कि मैंने फिल्टर किया वहाँ से, ऑप्शन Trading अलग हटा दिया। Option trading in the means weekly वाली ऑप्शन Trading वो मैंने कभी नहीं की, जब भी की लॉस ही किया। ऑप्शन Trading, ऑप्शन चैन देख के Trading जब भी की लॉस ही किया, प्राइस एक्शन देख के Trading जब भी की लॉस ही किया। तो वो तीन कैटेगरी की जो मेरी थी ना, वो तीनों कैटेगरी को मैंने फिल्टर किया। ये मैं इन तीनों चीज़ों में कंफर्ट नहीं हूँ, ये तीनों चीज़ों को मुझे साइड करना पड़ेगा। तो मैंने स्टार्टिंग क्या किया, मंथली ऑप्शंस बाय करने स्टार्ट किए। मंथली ऑप्शंस में क्या मेरे को, अगर मेरा ट्रेड गलत हो गया, मतलब मंथली ऑप्शंस बाइंग करने में ये था कि मैंने आज ट्रेड लिया तो मेरे पास पूरा महीना है ऑप्शंस को कवर अप करने का। मैं बाद में अगर मेरा इसमें ट्रेड में लॉस जा रहा है, पहली बात तो ऑप्शन मेरा जो प्रीमियम डिके होगा बहुत स्लो होगा। दूसरा मेरा ऑप्शन अगर मार्केट वहां से मेरे अगेंस्ट भी चला जाता है तो मेरे पास दूसरा ऑप्शन है कोई भी ऑप्शन को बेच देने का। एटलीस्ट मैं अपने अपने कैपिटल को, मेरे पास टाइम भी है और मेरे पास उसको कवर अप करने के लिए टाइम है और मैं ऊपर से बेच सकता हूँ, मेरे फेवर में आ गया तो मेरा पैसा ही पैसा बनेगा। तो मैंने स्टार्टिंग की मंथली ऑप्शंस बाय करने की। और मैं सजेस्ट करता हूँ जितने लोग भी आप नए लोग ट्रेडर्स हो, सीरियसली मेरी एक मतलब सजेशन है, मेरी लाइफ का एक्सपीरियंस है, अगर Trading में आना है या Trading में टिके रहना है तो ये मेरी नज़रों में तो ये वीकली वाली जो ऑप्शन बाइंग है ना, हम लोग बिल्कुल यहाँ पर गैम्बलिंग कर रहे हैं। आप लोग क्या समझते हो, एक डीमेट अकाउंट खोला, लाख दो लाख रुपए उसमें डाले और लाख दो लाख रुपए डालने के बाद Trading इतनी आसान है? बिल्कुल भी आसान नहीं है। ये ना एक स्वीट पॉइजन है। स्वीट पॉइजन मतलब आप आना तो इसमें आसान है, यहाँ से निकल नहीं पाओगे। कुछ टाइम बाद ना आपके ब्लड में ना ऐसे जाती है ना ये Trading कि आप सोते सोते भी ना Trading की बात करोगे, बुरा लगेगा संडे को मार्केट बंद की होती है, बुरा लगेगा सैटरडे मार्केट क्यों बंद होती है, बुरा लगेगा साढ़े तीन बजे मार्केट क्यों क्लोज हो जाती है, ऑफिस तो छह बजे तक चलते हैं। तो ये एक स्वीट पॉइजन ऐसा है कि आना आसान है एक डीमेट अकाउंट में पैसा डाल के Trading करना, बट इससे निकलना ना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। तो ऑप्शन बाइंग में मैं बात करूं, मेरी जब मुझे सब चीज़ों ने सरेंडर कर दिया, एग्जैक्टली लाइफ में टर्निंग पॉइंट कहाँ से आया?
टर्निंग पॉइंट यहाँ था कि वो weekly option chain, data, price action सब चीज़ मैं सरेंडर कर चुका था कि अब कुछ तो है कि जहाँ से मुझे स्टार्ट करना है। ये चीज़ें मैंने वो सबसे पहले कोरोना आने के बाद इन तीन चीज़ों को फिल्टर किया, मैंने हटा दिया साइड में कि इन तीन चीज़ों को कभी नहीं देखूंगा। सबसे पहले मैं टेक्निकली, क्योंकि अगर ऑप्शन आप इस ऑप्शन की ट्रेनिंग करने जाओगे ना, वहाँ पर फंडामेंटली तो कुछ काम करता नहीं है, फंडामेंटली कुछ है नहीं। तो मैंने क्या किया, जो सेटअप मैंने बिल्ड किए उन्हीं सेटअप मैंने कैश के स्टॉक्स को बाय करना स्टार्ट किया कि एग्जैक्टली अगर ये सेटअप पे मुझे कैश में प्रॉफिटेबल मैं हो सकता हूँ तो मुझे ऑप्शंस में भी पैसा बनेगा। मैं अगर किसी स्टॉक्स में पैसा डाल के पैसा बना सकता हूँ तो एग्जैक्टली मैं इंडेक्स में भी पैसा डाल के पैसा बना सकता हूँ। ये पर प्रॉब्लम क्या थी वो कि कैपिटल उस समय मेरा छोटा छोटा कैपिटल था, ज़्यादा बड़ा कैपिटल था नहीं, बट टचवुड मैंने स्टार्ट किया तो मेरे रिजल्ट्स ना उस एरिया से अच्छे आने स्टार्ट हो गए। जो मैंने सेटअप बिल्ड किया, मैं अगर स्टॉक, तो लोग कहते हैं कि स्टॉक में पैसा डालो कुछ दिन बाद बढ़ जाएगा, दस दिन बाद, बीस दिन बाद, पंद्रह दिन बाद, ऑप्शन तो आपका दस मिनट में आधा हो जाता है। एक कैंडल जहां नीचे आती है दस मिनट पाँच मिनट की कैंडल्स आपके ऑप्शंस को ना वो फिफ्टी कर देती है, और गलती से भी मार्केट अगले दिन गैप डाउन खुल गया तो बिल्कुल आधा हो जाएगा, फिर तो पैसा आपका। तो वहां लूज के चांसेस मेरे ज़्यादा थे। मंथली ऑप्शंस बाय करना जब मैंने स्टार्ट किया, मैं अपनी ट्रेड्स को ना बीटीएससी से लेकर जाने लगा अकॉर्डिंग टू माई सेटअप जो मैं यूज़ कर रहा था, और उसके रिजल्ट मुझे ना अलग लगने लगे। अब मार्केट सौ दो सौ पॉइंट पर डाउन होती थी ना, मुझे फर्क नहीं पड़ता था, मुझे पता था मेरा ऑप्शंस हैं, अगर फिफ्टी परसेंट पे आया तो मैं कैलकुलेट करके उसमें ऐड कर लूँगा अकॉर्डिंग टू माई सेटअप, जो मैं सेटअप यूज़ करता था। ऐसा नहीं कि मैंने आंख बंद करके, हाँ उसमें मुझे लॉसेस कहाँ लगते थे दो हज़ार बाईस में शायद एक दिन मार्क, अभी दो हज़ार रिसेंटली की मैं बता दूं आपको, एक दिन एच डी एफ सी के ना बहुत ज़्यादा रिजल्ट ख़राब आए थे, तो उस दिन मैंने अपना बहुत बड़ा कैपिटल लूज़ भी किया था। मार्केट वहाँ से करीब करीब इंडेक्स डेढ़ दो परसेंट और बैंक निफ्टी दो डेढ़ दो परसेंट, तो उसमें उस सिचुएशन में मैं फंसा भी हूँ। उस वाली सिचुएशन जब मार्केट कोई भी न्यूज़ है या कोई भी वॉर हो गया कहीं भी, उस सिचुएशन में मैं फंसा बहुत ज़्यादा हूँ। जब कोई वॉर सडनली कोई ऐसा न्यूज़ आ गया जहाँ मार्केट एकदम से बहुत बड़ा फॉल कर गया, बहुत बड़ा गैप अप हो गया, तो मंथली जब ऑप्शंस बाय करने स्टार्ट हुए, मुझे वहाँ से रिजल्ट आने स्टार्ट हो गए। मैं जैसे लोग इन्वेस्टमेंट में पैसा बना रहे थे ना, मैं उनसे ज़्यादा अपने पैसे पर रिटर्न ना मंथली ऑप्शंस बाय करके बनाने लगा। तो धीरे धीरे मैंने वो सब चीज़ें अपने दोस्तों के साथ स्टार्ट की कि यार मेरा ये चीज़ें मुझे रिजल्ट दे रही हैं अभी, तो हम लोग यहाँ से इसमें स्टार्ट कर सकते हैं। दोस्तों को भी ट्रस्ट आने लगा, मतलब वो लोग भी ऐसा नहीं लूज़ नहीं कर रहे थे, वो लोग भी दो हज़ार पंद्रह से दो हज़ार बीस तक पैसे लूज़ ही कर रहे थे, हम लोग प्रॉफिटेबल कोई भी नहीं था। और मेरे साथ तो माइनस पॉइंट क्या था कि मैंने अपने दोस्त का पैसा भी डुबोया था और अपने बॉस का भी पैसा डुबोया था, बट हारना नहीं था। मतलब एक चीज़ रही कि यार मैं कर तो जरूर लूंगा, जब मैंने दुनिया भर का ज्ञान ले लिया है, अगर पचानवे परसेंट लोग लॉसेस में हैं तो पाँच परसेंट लोग तो पैसा बना रहे हैं ना, वो सिस्टम के उस पार बैठे हुए लोग। मतलब हम लोग आते हैं ना ऑप्शन बाइंग में, मैं आप लोगों को एक चीज़ और बता दूं, ऑप्शन बाइंग में हम आते हैं, एफ I D S क्या है, एफ I D S जो बाय कर रहा है उनके पास कितना हाई एक्यूरेसी वाले सिस्टम है, कितना हाई एजुकेटेड वाले लोग बैठे हैं उस साइड में, जो हम लोग जिन लोगों के साथ ट्रेड कर रहे हैं ना, हम आए डीमेट अकाउंट खोला, पाँच लाख रुपए डाले और ट्रेडर बन गए। आप ये नहीं समझते हो कि उस सिस्टम के उस पार जो लोग बैठे हैं वो कितने हाई एजुकेटेड है, या उनकी क्वालिफिकेशन क्या है, या उनके पास सिस्टम कैसा है, जो आपसे दस गुना तेज सिस्टम चलता है उनका, वो आपसे ज़्यादा जानते हैं चीज़ों को। तो आप वहाँ पैसा लगा रहे हो जहाँ पहले से और आपके ज़्यादा एक्सपीरियंस वाले लोग हैं। तो मेरा फोकस हमेशा ऐसा रहता था उन सिस्टम के उस पार बैठे हुए लोगों के साथ। कई बार तो होता है मैंने ट्रेड लिया, लॉस में कहता लगता है मेरे पीछे कैमरा लग रहा है। कई बार तो फील ऐसा आता था कि मैंने ट्रेड लिया, लॉस गया, क्या मेरे पीछे कैमरा लग रहा है क्या, कि मुझे देखते ही लॉस अच्छा लूँ। बट एक चीज़ वो थी कि स्क्रीन के उस पार जो लोग बैठे हैं उनके साइकोलॉजी और माइंड्स को पढ़ना, कैसे खेलते हैं वो हम लोगों के साथ में, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट था मेरे लिए। तो एक्सपीरियंस पूरा हो चुका था छः सात साल की जर्नी में, पैसा लूज करने के बाद इतना एक्सपीरियंस हो चुका था। रीज़न मंथली जब मैंने ऑप्शंस बाय किया मुझे वहाँ रिजल्ट आने लगे। फिर मुझे ना वो, क्योंकि मैं पहले इतने बड़े लॉस से देख, देख चुका था ना, मेरे को अब हज़ार दो हज़ार पाँच हज़ार के लॉसेस से डर नहीं लगता था। जिस इंसान ने दिन में पाँच पाँच तीन दिन चार चार लाख के लॉसेस देखे हो, अपने बॉस के पंद्रह लाख ही उड़ा दिए हो पंद्रह दिन में, तो मुझे वो हज़ार दो हज़ार वाले लॉस से डर नहीं लग रहा था। बस वो डर जैसे ही मेरा खत्म हुआ, वहाँ से मेरी जर्नी स्टार्ट हो गई कि मैं मंथली ऑप्शंस बाय करने स्टार्ट किए। एक बास्केट ट्रेड में बनाता हूँ, आईपीओस वाली एक ट्रेड में करता हूँ। उन आईपीओस वाली ट्रेड ने जो स्टॉक का ऑप्शन का आईपीओ, जो ट्रेड का जिस भी स्टॉक्स का ऑप्शन वो आईपीओ लॉन्च होता था, आईपीओ लॉन्च होता वो स्टॉक मेरे लिए ना मेरी वॉच लिस्ट में आ जाता कि मेरे सेटअप पे मैंने बाय किया, मेरे को 10 15 20 परसेंट का रिटर्न जल्दी दे देगा। कंफर्ट जोन आने के बाद मुझे मेरे विनिंग कैपिटल, विनिंग चांसेस मेरे ज़्यादा होने लगे। वहाँ से मैंने क्या किया, रिसेंटली में जब मार्केट एक बुल रन आया था मार्केट में, कि मार्केट में चार स्टेट्स के ना रिजल्ट आए थे, जिसमें ना कि बीजेपी की सरकार भी आई थी। उस बुल रन में मार्केट ने ऑलमोस्ट 1500 पॉइंट की निफ्टी ने रैली की थी। उस टाइम मैंने पचास हज़ार रुपये लगा के ना ऑलमोस्ट साढ़े बारह तेरह लाख रुपए का ऑप्शन बाय करने के बाद तेरह चौदह लाख रुपए का मैंने प्रॉफिट बनाया। बनाया क्यों था कि मुझे ना मंथली ऑप्शन ही बाय करना था। मंथली ऑप्शन बाय किया, वीकली में मुझे डर था नहीं। लगाने कितने थे पचास हज़ार रुपये। जिस बंदे ने पचास लाख खो दी हो तो उसको पचास हज़ार रुपये से ना फर्क नहीं पड़ रहा था, क्योंकि उसको पता था मिलेगा तो यहीं से मिलेगा। पाँच पचास हज़ार रुपये लगाने के बाद मार्केट में एक मेरा सेटअप था जिसको मैं कंटिन्यूसली पिछले दो तीन चार साल से यूज कर रहा था, फिफ्थ गैप अप के पांच गैप अप मार्केट कब लेता है, वो पांच मार्केट वाला गैप अप जो मुझे याद था कि यार मेरा सेटअप रेडी है, अब मुझे लग रहा है इस वीक मार्केट पूरे दिन पूरे वीक ना गैप अप गैप अप होगा। उस सिचुएशन में मैंने पचास हज़ार रुपये का ऑप्शन बाय किया, next day market gap up खुलती है। आप लोग देख लेना टेक्निकली चार्ट पे है वो, जब चार स्टेट्स का इलेक्शन आते हैं वहां पे मार्केट ने सात गैप अप लिए थे। तो सात गैप अप वाली जो जर्नी थी वो उसने मुझे मेरे पचास हज़ार के कैपिटल को ना बारह तेरह और ऑलमोस्ट पंद्रह लाख रुपए तक मैं ले गया।
उसमें क्या होता था, मैंने आज बाय किया ऑप्शंस, वहाँ प्रॉफिट नेक्स्ट डे प्रॉफिट हुआ ऑलमोस्ट डबल पैसा, मैंने फिर काट दिया, प्रॉफिट काटा, दिन में जो मुझे वहां पर ट्रेड करना था वो किया, पैसा बनाया, जाते जाते फिर बीटीएसटी लेके गया, बीटीएसटी लेके गया, नेक्स्ट डे फिर गैप अप, क्योंकि वो सेटअप जो मेरा fifth gap up seven gap up था वो ऑलरेडी मैं चार साल से मेरे माइंड में चल रही थी कि ये मार्केट। और दूसरा पॉजिटिव न्यूज़ थी मार्केट में कि चार स्टेट्स में से तीन स्टेट्स में से गवर्नमेंट बीजेपी की आई थी, और उस टाइम में आप देख लेना वहां पर सात गैप अप निफ्टी। वो जर्नी के बाद मैंने अपने बॉस को बोला सर मेरा पैसा वापस आ गया, मैंने आपका पंद्रह किया था, आपका तो मैंने वापस ले लिया। तो मेरे बॉस ने मुझे इतना ट्रस्ट किया, वो तब भी ट्रेड करते थे बट वो एक्चुअली किसी ब्रोकर के थ्रू या किसी के थ्रू ट्रेड करते थे। उन्होंने किया कि तू चल ठीक है फिर से स्टार्ट कर, रिस्टार्ट अगेन। उन्होंने फिर से तीस लाख रुपए लगाए, अपने अकाउंट में डाले, पूरा सेटअप लगा के दिया, सब चीज़ स्टार्ट करी और उसके बाद जो रिजल्ट आया ना, ना उन्होंने पीछे मुड़ के देखा ना मैंने पीछे मुड़ के देखा। मेरे कंटिन्यूसली ऑलमोस्ट चार छः महीने में ही मैं प्लस वन सी आर हुआ और उनके तो मैं एग्जैक्टली जो नंबर है वो आप लोगों को एक्सप्लेन नहीं कर सकता क्योंकि उनकी क्वांटिटीज ना बहुत बड़ी होती थी, पचास हज़ार, एक लाख, चालीस हज़ार क्वांटिटी होती। तो उनने उन्होंने भी ये बहुत सारी रिकवरी की और मैंने आप लोगों के साथ में पी एन एल जो शेयर किया ही है, उस पी एन एल में भी आपने देखोगे वन सी आर के करीब हम लोग प्लस में है, जिस वन सी आर में मैंने अपनी प्रॉपर्टी भी फिर जो गई थी वो भी वापस आई है, गाड़ी भी नहीं ली है, घर भी बनाया है, फैमिली को फुल सपोर्ट भी की है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या था मेरी जर्नी में कि आपको इस Trading Journey में आपको अपना कंफर्ट जोन देखना पड़ेगा, जो बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। अगर आप ऑप्शंस में कंफर्ट नहीं हो रहे हो ना तो आप फाइट करने मत जाओ कभी भी। फाइट जरूरी नहीं कि आपको फाइट करनी करनी है। आप कैश के साथ कंफर्ट हो, कैश के साथ कंफर्ट हो जाओ, स्विंग ट्रेड के साथ कंफर्ट हो, स्विंग ट्रेड में कंफर्ट हो जाओ, तो वो इंपॉर्टेंट नहीं है। सबसे पहले आपको अपना कंफर्ट जोन ढूंढना है कि आपका कंफर्ट जोन कहाँ है। आई होप कि मेरी जर्नी आप लोगों को अच्छी लगी होगी। जो मैंने इस मार्केट में पेन फील किया है वो पेन बहुत सारे लोग आज भी फील कर रहे हैं। तो thank you so much to Josh Talk, क्योंकि मुझे उन्होंने यहाँ पर इन्वाइट किया।